कई रिपोर्ट्स आ भी रही हैं कि ये तो बस शुरुआत है यूएस बैंकिंग सिस्टम के कोलैप्स की, आगे और भी बहुत बड़े नाम आने वाले हैं। तो ये अब किस ओर हमें जाता हुआ दिखाई दे रहा है? जिस कोलैप्स की आप बात कर रहे हैं, ये अगर इस तरह से धाराशाही हो जाए तो ये तो दुनिया की अर्थव्यवस्था के लिए बहुत ज़्यादा घातक हो सकता है, कोई अछूता तो नहीं रहेगा।
देखिए, devil is always in the detail and इस प्रकार की जब समस्या आती है तो एक से कभी नहीं रुकते। ये हमने हम लगातार देख रहे हैं।
बिल्कुल, हम देख ही रहे हैं लगातार रैपिड फायर राउंड चल रहा है। हाँ।
मगर मेरा ये मानना है कि देखिए, जब मैं सौ साल आगे जाता हूँ, जो फाइनेंशियल हिस्ट्री मैंने पढ़ी है वो मैं आपसे शेयर करता हूँ। जब 1920s के अंदर एक बड़ा डिप्रेशन आया था तो उस समय समस्या अलग थी। जब 2008 में आया तो बेन बर्नानके साहब थे, उन्होंने बोला जी I am a student of great depression, जो उस समय गलती हुई थी मैं दोबारा नहीं होने दूंगा। तो उन्होंने आकर के क्वांटिटेटिव ईजिंग करी।
हाँ।
तो 2008 के अंदर जो समस्या आई थी वो एक कारणवश आई थी।
बिल्कुल। हम्म।
उसमें फेड ने और ग्लोबल सेंट्रल बैंकर्स ने एक डिफरेंट रुख अपनाया था, मगर इस समय रुख नहीं अपना रहे हैं। तो मुझे लगता है जिस प्रोएक्टिव प्रोएक्टिवली चीज़ों को हैंडल करा जा रहा है, समस्या एसेट्स की नहीं है, एएलएम मिसमैच की है, तो ये मामला थम सकता है।
ओके।
सबसे इंपॉर्टेंट रहेगी अब अगले हफ्ते की फेड मीटिंग।
बिल्कुल, हाँ।
फेड अगर आके इंटरेस्ट रेट बढ़ाता है तो मैं तो बोलूँगा जी ये कॉन्फिडेंस है ये। अगर आप सिस्टम के अंदर इंटरेस्ट रेट बढ़ाते हैं तो आपको ये लगता है system interest rate hike absorb कर सकता है। कल ईसीबी ने रात को इंटरेस्ट रेट बढ़ा दी थी, तो उसका मतलब ये है कि उनको लगता है कि यूरोपियन सेंट्रल बैंक्स और यूरोपियन बैंक्स एक प्रकार का सिस्टम के अंदर इंटरेस्ट रेट हाइक अब्जॉर्ब कर सकते हैं।
हाँ बिल्कुल।
तो अगर फेड अगले हफ्ते आकर के बोलता है जी हम इंटरेस्ट रेट बढ़ा रहे हैं मगर हमें बैंकिंग सेक्टर में फुल कॉन्फिडेंस है, तो एक प्रकार का एंडोर्समेंट रहेगा कि फेड को समस्या नहीं दिखती है। फेड भी जानता है कि इस समय बैंकिंग सिस्टम का collapse will hurt the economy very badly, not only America but also the world.
हाँ। बिल्कुल, बिल्कुल।
तो ये किसी के बेनिफिट में नहीं है कि इस समय इस लेवल ऑफ इन्फ्लेशन को लेकर के कोई बड़ा कोलैप्स हो। तो मुझे लगता है बड़ा कोलैप्स तो नहीं लग रहा है, मगर प्राइस डिसलोकेशन जरूर होगा।